हेलो स्टुदेंट्स सी प्लेस प्लेस अपां क्लासिज औड अब्जेक्ट्स स्टार्ट किता थी लास्ट रेचर्च सो आज अपां एक वरी थोड़ा यह उन्हों रिवाइस कर देयां ते नाली वह देखो टोपी कवर करांगे याइट इस स्टैडिक मेंबर्स सो प्हला क्लासिज औड यॉब्जेक्ट कर देयां तो देखोए क्लास डिकिती हैं । ये अपाई लिए कोई भी होर नंब भी लए बी, तो दो विरियेबल क्रेट किते, देन उस तो बाद पब्लिक अक्सेस स्पेसिफायर लगाया है, यह दा लिखन दा मतलव कि यह है, कि बाइड़ फोल्ट जेड़े भी क्लास दे मेंबर्स ने, जेनरली अपा क्लास चे दो चिज़ा लेनिया, मेंबर विरियेबल्स और में करांगे, चाहे हो विरियेबल्स ने, डाटा मेंबर्स ने, चाहे हो फंक्शन ने, वो सारे की होंगे, पब्लिक, तो इथे अपा दो फंक्शन लेया है, एक है वोइड सेट रेटा, जीदे विच आपा दो वेल्यूस पास करके, उन्ना नों असाइन करवाया है, एक आउट मेमरी कदों प्रवाइड होंदी है, जदो आपा वो क्लास दा विरियेबल्स करेट करांगे, तो उस क्लास दे विरियेबल्स नों अपा की बोल दिया है, ओब्जेक्ट, जिमें कि आपा मेंन फंक्शन चे थे करेट किता है, नमबर एन वान, एन टू, एन तू, एन त्री, तिरना दे विछी की होईगा, a and b, a and b, एन और ओभजेक्ट्स नों अपा इंस्टांस भी बोल दिया है, ओब्जेक्ट कहा सक्दों तूसें, या फिर, इंस्टांस. इंस्टांस कीधे होनगे है? इंस्टांस्स ओफ नमबर क्लास, इंस्टांस ओफ नमबर क्लास, तिर ए त भी विरीखल ने इन्हों आपा की गोल दिया हैом CONT. तुसे ने नों इनस्टांस ींटा मेंबर्स भी कैसा दिया हुँ क्यों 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 जेन्नी बार भी इनिक व्यों भी याटेक्ट बननन गे जिन्नी बार भी इनस्टांस अँपा क्रेये करांगे jam अपनी वारहियों instance variable भी create होनगे हरेक को अब्जेक्ट दे हरेक इंस्टांस दे अपने instance variable होनगे हरेक दे विच ए पी होनगे ते हरेक दे अपनी लगतों value होईगी by default इन दे विच कोई garbage value हो सक दिये सो अपप पहला इन दे विच values assign कर दे है using set data function so function नो की में call करना है पहला object दा name then dot and then function दा name n1 dot set data उन set data function चापा दो values भी पास करने हैं so आपा दो values पास किती है 10 and 20 so 10 and 20 किते चला गया x and y दे विच यहनकि x दे विच किनी value आगी 10 ते y जे किनी आगी 20 उस तो बाद हो correspondingly values आपा किती है sign करने है a is equal to x x दे value किनी है 10 वो आपा किस्च चाप साइन करती h उन a एत्थ हों दी केड़ा होएगा जिदा आपा ने function call किता है so n1 दे h किनी value आगी 10 इसी तो रिके नाल n1 दे b दे विच किनी value आगी 20 then n2 dot set data 30 40 एथे हुन 30 and 40 values आगी है x and y ज correspondingly लिए values किते आजाने गया a and b ज ते की दे हों गयो a दे b n2 दे इसी तो रिके नाल n3 dot set data 50 60 so n3 दे विच दे विच दे विच दे विच दे विच दे विच दे आगी है 50 and 60 then उस दो बाद आपा n1 dot output आउटपट दे विच दे विच आपा a दे b दे विदि वेल्यूज प्रिंट करा रहे है a is equal to a एथे केदी वेल्यूज होईगी n1 दे a दे n1 दे a दे वेल्यूज दी दे निया 10 b is equal to 20 then n2 dot output एथे a दे b दे वेल्यूज केदी हैं प्रिंट होंगी है n2 दिया, that is 30 and 40, then n3.output, एथे हुने एथे भी दिया, किदिया वे लिश्प्रिंट होने n3 वडिया, that is 50 and 60, so एइसे अपनी output एइसे class and object, एथे दिखो अपाना दो variable यूज किते नहीं इना variables उन्हों आपा की बोल दिया data members जा फिर instance data members ते इडे functions ने इना नो की बोल दिया member functions और instance member functions ते इडे class अपा variable create कर दिया, n1, n2, n3 इना नो आपा variable नी बोल लांगे इना नो की बोल लांगे अपा objects ते सारे objects दि collection नो आपा की बोल दिया, class so class की है, collection of objects है so n1, n2, n3 इसारे नो मि लाके अपा की बोल दिया, इक क्लास है केडी क्लास है है नमबर, जो भी अपा इथे नाम प्रवाइड किता है इना फिर static दिया भी दो टाइप, static members भी दो तरह दे होंगे इस्टांस विरियबल, बट अपा हुन एक विरियबल दी नाल, static keyword लगा था static int b, ता इधे नाल हुन जड़ा भी विरियबल है, एक एड़ा विरियबल बन गया static विरियबल, जा किया सकते है, static data member, जा फिर इनो class विरियबल भी बोल दिया class विरियबल क्यों बोल दिया हो, अपा नेक्स देख दिया, एड़ा A है, एक एड़ा विरियबल है, इंस्टांस विरियबल तो यदि की प्रोपेटेज नहीं है, वाच एड़ा आउटपूट टाइम ते देख दिया, कि यह है, फिलाल अपने कोल कि यह एक नॉर्मल विरियबल है, जिरुम अपा इंस्टांस विरियबल कह रहे हैं, तो एक अपने कोल static विरियबल है, देज बी, देन, फंक्शन ओद आउटपूट, आउटपूट, आउटपूट चापा सिंपल आउटपूट, इस नहीं है, प्रोपटी यह है, इंक्रियमेट विरियबल होंदा है, वो दि इनिश्यल वैङल्यू की होंदी है, जिरू, बाइड़ वैल्यू ओदी की होईगी, जिरू होईगी, नॉर्मल विर पड़ी वेल्यू स्प्रिंट कर आ रहे हैं सी आउट ए इस इकल डू ए एंड सी आउट बी इस इकल डू बी देन क्लास क्लोज उस तो बाद मेन फंक्शन दे विच आप आएदे अब्जेक्ट क्रेट कर देया नमबर एनवन एनटू एनटू एनट्री उन देखो जदू ही आपाने एनवन एनटू एनटू एनट्री लिखेया नमबर एनटू एनटू एनट्री तो तिन्न अब्जेक्ट क्रेट होंगे केड़े केड़े एनवन एनटू ते एनट्री जिदा कि लास्ट प्रोग्राम चे इसे यह सुफघी है तो तिनना इविक क्यों नीज भम आ आप की बोल देया है? Class variable so hereatiya और दिखो atStatik, अबिरियेबल क्योंदा है? Nagoda static विरियेबल न», सिरफ 1 कोई कोपीगरेट हो धोजी यह, For the whole class Static variable कादे भी इस योख प्र्रीकुछ겠습니다 नू बहुंग नहीं करदा, static variable कीनू बहुंग करदा है, पुरी दी पुरी, class नू बहुंग करदा है, so static variable दी सिर्फ इक copy-rate होईगी, b is equal, then static variable सारे objects उनू share कर सकते, यहनकि static variable दी सिर्फ 1 copy-rate होईगी, then all objects उनू share कर सकते, so एथे देखो, a दिता पा तिन copies क्रेट किती है नहीं क्योंकि एक इस इक इंस्टांस विरियेबल सी बट स्टैटिक विरियेबल दी सिर्फ इक कोपी क्रेट होईगी for whole class class की हिंदा है collection of objects यनकी सारे objects वास्ते सिर्फ एक कोई b variable create होएगा ते सारे objects उन्हों access कर सक दिया बट एदे विच एक होर भी चींज है एथे अपा static int b लिखे है एथे अपा b नो सिर्फ declare किता है define भी करना इनो जरूरी है जनकी इन memory किते मिलूगी तुसी class तो बार एक होर line लिखोंगे ओ line की होईगी class तो बार main function तो पहला int then class तो बार जदो भी अपा किसे member नो लिख दिया उदे लिए अपा पहला होदा full name लिख दिया full name मतलो उदे class दा name number then scope resolution उस तो बाद b simple any line लिखन डाल की है उन्हें जड़ा static variable है की हो गया define हो गया define static variable so एथे हुन b नो memory create होईगी b सिर्फ एक कोई memory create होईगी ते सारे अबजेक्टों नो शेयर करने सो एथे सिरफ दो ही difference आपा देखे है की इक static variable नो पहला declare किता class देविच यहनकी यह class नो बिलोग कर रहे है kd class नो number class नो बट इन्हों memory एथे मिलेगी जदो आप इन्हों define करांगे सो define करांगे होथी data type लेख नहीं है तो अधा full name तो इसे अथे कोई होर value भी दे सकते हों बट by default एथी value की होईगी 0 अगर कोई होर value देने आप 10, 20, 50 दे no value एथे assign होजेगी सो by default एथी value की है 0 अगर आपकोई भी value नहीं दे रहे थे ता default value एथी की मननी जाएगी 0 नेक्स्ट अपा कर दे हुन n1 dot केटा function यूज़ किता थी अपाने set data सो set data इथे suppose अपा value पास करवाती 10 ता हुनो 10 value कीथे जाएगी x दे बिच then x तो value कीथे आगी h उन a कीदा है n1 दा so n1 दे h किन्नी value आगी 10 ते नाड़ी अपा की कर रहे है b++ so b++ ने की करना है value की नहीं प्रिंट होगी थे 1 so value इथे assign होगी 1 0 दे increase करके 0 नहीं की increment करके value की नहीं होगी थे 1 then n2 dot set data इथे suppose अपा value पास करवाती 20 उन्हें 20 value कीथे गी x दे विच then x तो value कीथे आगी h तो a की दा मनने जाओ गए है n2 दा so n2 दे h value की नहीं आगी 20 next है b++ हुन b इथे a वाला ही assign होगी यह अपने को सिर्फ ही कोई है सारे object होनों share कर रहे है हुन्हें इथे previous value की नहीं सी 1 1 तो increase होके हुन value इथे की नहीं आगी 2 next n3 dot set data एथे suppose value पास करती है अपने 30 हुन्हें 30 value की दे जाएगी h a के दा है n3 दा plus b++ b++ दा मतलों कि यह हुन जो इथे previous value है previous value की यह हुरे 2 2 नहीं override करके यह थे value किनी होगी हुन 3 so b दी हुन latest value अपने को ले किनी आ रही है 3 इस तो बाद अगर आपा हुने नहीं output करवाने है देखो n1 dot output n2 dot output and n3 dot output ता देखोए थे की values प्रिंट होनगी है अगर आपाई दी output not करगे n1 dot output n1 dot output नहीं की करना है output function नों कौल की ता a दी value प्रिंट होई a is equal to a केड़ी value प्रिंट होईगी n1 दे a दी n1 दे a दी value किनी है 10 next b is equal to अगर इथे त्यान रखना है b अपने कौल सिर्फ 1 कोई है b अपने कौल 1 कोई है तो अधी value भी 1 होईगी so latest value अपने कौल किनी प्रिंट होईगी 3 so अधी value किनी प्रिंट होईगी 3 काफी student दे थे mistake कर दिया कि b दी value यह थे 1 मल ले दिया बट 1 value अपने कौल नहीं है वो ओवर्राइट होके पहला 2 होगी then ओवर्राइट होके हुन लेटेस्ट value अपने कौल किनी प्रिंट हो रही है 3 क्योंकि b अपने कौल सिर्फ एक कोई copy है b दी ति वो एक कोपी चिक कोई value होईगी ति हुन अपने को लेटेस्ट value किनी है 3 सारे अबजेक्ट बास ति वो value किनी प्रिंट होईगी 3 n2.output अपने n2 दी value पहला a दी value प्रिंट होईगी a हुन अथिकेट है n2 दा n2 दा a जी value किनी है 20 then b is equal to अबने n2 दी value किनी प्रिंट होईगी 3 अपने प्रिंट करा मांगे 3 next है n3.output n3 दे विच a दी value किनी प्रिंट होईगी 30 and b is equal to n3 दी दी value किनी प्रिंट होईगी 3 सारे अबस्ते अपने को बी दी value किनी है 3 एथो यह भी प्रूब होंदा है कि bd अपने को सिर्फ इक कोई copy है अगर bd value अपने को प्रिंट होईगी प्रिंट हो रही है 3 so इसी static variables static data members static data members दिया कुछ properties ने देखो की की ने static data member नूँ आपा declare कि थे कर दियां inside the class so static data members are declared in the class class दे विच आपा इनू declare की में कर दियां static keyword देना नाली इनू outside the class define करना भी जरूरी है जदो define कर दियां ओधो ही memory create होईगी ठीक है तो उसी object create करो जा ना करो बट static variable नू जदो define कर दियां ओथे ही ये variable create हो जादा है चाहे आपा कोई भी object creator नहीं किता so इना नूँ आपा class member variable भी बोल दियां static variables नू class member variable भी बोल दियां it doesn't belong to objects it doesn't belong to any object static जड़ा data variable है static member है जो वो किसे particular object नू बिलोंग नहीं कर दा रदरो सारे दे सारे objects वस्ते common होंदा है पूरी दी पूरी class नू बिलोंग ना दे so इना नूँ आपा access कर सकदियां next आपा कर दियां static member functions static member function ने आपा same program दे विछ कुछ changes करांगे static function same अपा एक class create कर दे हैं class number int a and static int b a की एक एक instance variable है normal variable है b की एक class variable है जिनोंग आपा static variable करने है so b की एक static variable है या क्या सकदियां class variable है then एक function create कर दे हैं आपा void set data int x then एदे विछ आपा values assign करती है a is equal to x and b plus plus उनोंग आप एक static function create कर दे हैं static void output static function दे एक property है कि static function दे विछ तुसी शिरफ static member दे रिवाइबलनों ही access कर सकदियां जिड़ा normal function है set data A दे विछ आपा static function दे एककसेस किता है यानकि B दे यूँभी यूज किता है ते normal variable दे यूज किता है बड जिड़ा static function है ओदे जिछ तुसी शिरफ static variable दे यूज कर सकदियां अगर दुसी एधी वेल्यू भी प्रेंट करवाना चाहने हो ता होदे लिए अपा इक नॉर्मल फंक्शन लाइ सकते हैं बट अपनों इथे ज़रूरत नहीं है देन स्टाटिक वेरेबल नो क्रेट कर देन किदा क्रेट करना सी? इंट देन वोदा कम्प्लीट नेम कम्प्लीट नेम देज ग्लास नेम स्कोप रेजलूशन एंड देन बी तो इथे स्टाटिक वेरेबल क्रेट हो गया एक बी ते वोदी वेल्यू की होईगी इनिशल वेल्यू जीरो देखो हुने थे आपकोई वी अब्जेक्ट क्रेट नहीं किता बट स्टिल भी अपने कोल आगे है ते वोदी वेल्यू की नहीं है जीरो उन स्टैटिक फंक्शन दे एक होर प्रोपर्टी है एक प्रोपर्टी आपका देख चुके एक की है कि स्टैटिक फंक्शन दे विचा अपका सिरफ स्टैटिक वरियेबल नो ही अक्सेस कर सकते है ते दूसरी में प्रोपर्टी इदी की है कि स्टैटिक फंक्शन दूसी अब्जेक्ट तो बिना भी कॉल कर सकते हूं कि में देखो वाइड में इन स्टार्ट किता अपकाने हुन जदों भी अपकोई उब्जेक्ट किसे फंक्शन नो कॉल करना है जिमिंकि लास्ट प्रोग्राम जबाइब जहां हुन तक जिनने भी प्रोग्रामन आया हुना ज़ा आपका देख दिया है आपका उब्जेक्ट करेट कर दिया है N1, N2, S3, N3, S1, S2 जा B1, B2 तो अपथे थ्रू इनननों कॉल कर दिया है सेट डेटा और आउट्पूट फंक्शन नों जिमिंकि आपका लास्ट प्रोग्राम जबाइब जा किता थी N1.setData, N2.setData, N3.setData बट इथे हुन आपने कोल कोई भी object नहीं है अगर तो उसी output function नूँ call करना जाने हो ता कीमे करांगे output function नू no doubt आपकोड कर सकते हैं क्योंकि यह एक static function है तो static member जेडे हुन देने हो किनू belong कर देने पूरी दी पूरी class नूँ belong कर देने किसे particular object नूँ belong नहीं कर दे तो यह पूरी दी पूरी class नूँ belong कर देने इस करके आपा इनू call कर सकते हैं by using the class name तो देखो कि में call करना है नू class दा name लिखांगे आपा number then scope resolution and then function दा name output तो इदी नल कीए output function call हो गया तो इदी output की आएगी output आएगी आपने गोलन जदो output function call गी था तो output function देखो की कराना है आपा print b so b is equal to b दी value की निया starting चे 0 so 0 value print होगी इस तो बाद आपा इदा एक object create कर देना suppose number n1 n2 and n3 जदो आपने statement लिखी तो आपने गोलन n1 create होया n2 create होया n1 and n3 तिन्न अबजेक्ट create होगे तिन्न अबजेक्ट दे विच की होएगा a होएगा अपने को बी नहीं होगा क्योंकि b की एक static variable है और पहला already create हो चुकिया पूरी पूरी ग्लास बस्ते so एथे सिर्फ instance variable create होगे a then n1 dot set data function call करते हैं 10 value पास करती है 1020 and 3 dot set data एथे value पास करती है अपाने 30 so correspondingly 1020 and 30 values किते जाने गया a दे विच 10 20 and 30 तिनाली b++ होके जिवें की पिछले प्रोग्राम ची कितना सी अपाने 0 तो पहला increase होके 1 होजेगा then 1 तो increase होके 2 होजेगा then 2 तो increase होके 3 यानकि latest value अपने को बी दिक नहीं है 3 प्रेंट की दे द्रू गराना अपने output function दे द्रू अपने output function अपने object दे द्रू भी call कर सकते है या फिर class दे द्रू भी call कर सकते है चाहे तुसी n1 dot output लिखो चाहे n2 dot output लिखो चाहे n3 dot output लिखो या चाहे number scope resolution output तो सारे या अधि विचे same task प्रफॉर्म होएगा number scope resolution and then output तो इत्ते हुन output की आएगी b is equal to किन्नी value प्रिंट होएगी 3 चाहे अगर थुसी n3 dot output लिखोंगे ता भी value 3 प्रिंट होएगी n1 dot output लिखांगे ता भी value की इन्नी प्रिंट होएगी 3 क्योंकि b दी हुन latest value की नहीं अपने गोल 3 तो सारे object होनों share कर रहे है तो इसी static members static members चाहे अपा दो चिज़्जा किते हैं static data members and static function so static function दे विच त्यान रखना है दिया दो properties नहीं एक तक ही है कि static function दे विच पाद सिरुफ static member नूँ ही access कर सकदे और normal member नूँ access नहीं कर सकदे instance variable नूँ access नहीं कर सकदे यानकि दूसी है थे a दी value access नहीं कर सकदे a नूँ अगर access करां दे कोशिश करांगी ता error आईगी तो दूसरा की है कि static function नूँ या static member नूँ दूसी चाहे हो data member है चाहे हो function है कोई ओनू दूसी class दे नाम दे नाल भी call कर सकदे हो class दे नाम दे नाल access कर सकदे हो बशर्ति ये थे public और private वाले access specified दे रूल अपलाई होनगे अगर दूसी नूँ public लिखे है ता ही class तो बार access कर सकदे हो डाटा नॉर्मली अपल प्राइवेट रख दे हो इसकर के इनू अक्सेस नहीं कर सकदे अगर डाटा नूँ भी access करना है ता ओनू भी अपलिक करना पहीगा तो इसी static members थेंक यू